cbse board exam के प्रैक्टिकल एग्जाम्स को लेकर के बहुत बड़ी अपडेट्स आ रही हैं बच्चों। cbse class 10th और 12th के बच्चों की डेट शीट आउट हो चुकी है प्रैक्टिकल एग्जाम की। इसमें इस बार आपको पता होगा कि 1 जनवरी से एग्ज़ाम्स होने हैं। अब इससे रिलेटेड बहुत बड़ी अपडेट्स मैं आपको शेयर करने वाला हूं। स्कूलों को जो निर्देश भेजे गए हैं उसके आधार पर अब हम आपको बताएंगे कि इस बार प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में आपको kitni कॉपी बनानी होगी, project file कैसे बनेगा, साथ ही में viva इस बार कैसे होगा, इजी क्वेश्चंस आएंगे या टफ क्वेश्चंस आएंगे viva में, साथ ही में जो प्रैक्टिकल एग्जाम के क्वेश्चंस होंगे वो इजी होंगे या hard होंगे, प्राइवेट एग्जाम के बच्चों का प्रैक्टिकल कैसे होगा, kitni कॉपी बनेगी, project file वगैरह कैसे बनेगी, viva कैसे होगा, साथ में अगर viva में या आपके प्रैक्टिकल एग्जाम के क्वेश्चंस में कहीं कोई आंसर आप नहीं दे पाते हैं तो किस तरीके से आपको मार्क्स मिलेंगे या कितने नंबर तक कटेंगे, ये सारी बातें मैं शेयर करूंगा आपके साथ। तो हेलो बच्चों, मैं उमानाथ पांडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Govt. Exams Adda में। आपको मैं बता दूं कि एक लेटर भेजा गया था cbse के द्वारा सभी स्कूल के प्रिंसिपल्स को और सभी टीचर्स जो हैं, जो भी प्रैक्टिकल एग्जाम वाले सब्जेक्ट पढ़ाते हैं, उनको इसके बारे में पता होगा। लेकिन मुझे ये पक्का पता है कि अभी तक आपके किसी भी एग्ज़ाम में किसी भी सब्जेक्ट टीचर के द्वारा इसके बारे में कोई डिटेल आपको नहीं बताई गई है, इसलिए वो बताएं उसके पहले ही आपके पास में पूरा डिटेल होना चाहिए। तो video को पूरा देखिएगा, एंड तक देखिएगा, मिस मत करिएगा, क्योंकि जितनी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं वो सब कुछ मैं आपके साथ इस video में शेयर करूंगा। तो बहुत ध्यान से इस video को देखना है बच्चों। ये जो नोटिस है इसको आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये नोटिस आई है आपके टीचर्स के लिए, आपके प्रिंसिपल के लिए। इसमें बताया गया है कि भैया ऐसा है, जो स्कूल जनवरी में बंद रहते हैं उन स्कूलों में 15 नवंबर से 14 दिसंबर यानी एक महीने के अंदर आप प्रैक्टिकल एग्जाम करवा लीजिए, प्रोजेक्ट करवा लीजिए। और जहां पर ऐसा नहीं होता है, जहां पर 1 जनवरी से स्कूल खुले रहते हैं, ऐसे इलाकों में 1 जनवरी से लेकर के और पूरी जनवरी आप ये प्रैक्टिकल करवा सकते हैं। आपको पता है कि इस बार 15 फरवरी से एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाए जाने हैं थ्योरी के, तो उसके पहले ही मार्क्स वगैरह भेज दिए जाने हैं। उसी से संबंधित ये आई है नोटिस, जिसमें आपको कुछ भी समझने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बता देता हूं कि इस नोटिस का क्या मतलब है, उसके बाद हम आपको मेन टॉपिक पर ले चलेंगे बच्चों। अब देखो, इसमें कुछ कॉमन इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं क्लास 10th और 12th के बच्चों के लिए कि cbse के इस प्रैक्टिकल एग्जाम का या इंटरनल एग्जाम का करिकुलम क्या होगा, ये यहाँ दिया हुआ है। तो ये आपके टीचर्स ने आपको बताया होगा कि कितने क्वेश्चंस या किस तरीके से क्या-क्या होना है, उसके बारे में दिया है कि आप यहाँ से जा कर के इसको देख सकते हैं।
जो डेट्स होंगी हमने पहले ही बता दिया कि 15 नवंबर से 14 दिसंबर तक उस जगह होगा जहां ठंडी ज़्यादा पड़ती है, जहां कम पड़ती है वहां पर जनवरी में कंडक्ट करवाए जाएंगे। डेट जो होगा अपलोड करने का मार्क्स वो आपके काम की चीज़ नहीं है, वो आपके टीचर्स जाने। और इसमें एक बात और, अगर कहीं पर ज़्यादा बच्चे हैं, 20 से ज़्यादा बच्चे हैं, तो वहाँ पर अलग-अलग बैच बना करके ये प्रैक्टिकल्स या, अ, जो आपका इंटरनल असेसमेंट है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। कोविड के प्रोटोकॉल को बहुत अच्छे से फॉलो करना होगा, कोई बच्चा चीटिंग नहीं करेगा और अगर बोर्ड चाहेगा तो किसी भी स्कूल के प्रैक्टिकल एग्जाम को कैंसिल कर देगा अगर उसे कुछ ऐसा पता चलता है तो। अब देखो बच्चों, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए कुछ अलग-अलग बातें हैं जो आपको समझना है। अब फिर वही बात लिखी गई है कि जो विंटर बाउंड स्कूल हैं उनका प्रैक्टिकल और जो इंटरनल असेसमेंट है या प्रोजेक्ट का एग्जामिनेशन है वो करिकुलम के हिसाब से होगा। आपको बता दूं, हर साल क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ में आपके लिए एक्सटर्नल एग्जामिनर आते हैं, उसके बाद में उन्हीं की देखरेख में संपन्न होता है, मार्किंग लिस्ट बनाई जाती है, भेजी जाती है। क्लास ट्वेल्थ के बच्चे बहुत अच्छी तरीके से ध्यान दें, समझ लें। जो इस बार प्रैक्टिकल एग्जाम्स होने हैं पिछली बार से थोड़ा सा डिफरेंट होंगे। इस बार दो तरीके के एग्जामिनर्स आएंगे, एक तो आउट माने बाहर के एग्जामिनर आएंगे जो कि एक्सटर्नल एग्जामिनर होंगे, और एक ऑब्जर्वर भी आएगा। ये आएंगे या नहीं आएंगे ये इनके ऊपर डिपेंड करता है। हालांकि ऑब्जर्वर नियुक्त होता है, जिस दिन प्रैक्टिकल होगा कोई बाहर से चेक करने भी आ सकता है। कोई भी स्कूल किसी भी तरीके से अपनी तरफ से एक, और <clears throat> जो एक्सटर्नल एग्जामिनर होंगे उनको अरेंज नहीं कर पाएगा। जो बोर्ड के द्वारा डिसाइड किया गया है वही इस बार प्रैक्टिकल एग्जाम करवाएंगे। ध्यान से समझिएगा। जो ऑब्जर्वर हैं उनकी भी ड्यूटी बोर्ड लगाएगा। जो एक्सटर्नल एग्जामिनर हैं उनकी अवेलेबिलिटी इंश्योर होगी और इंटरनल एग्जामिनर आपके एक स्कूल से रहेंगे और उसके अलावा उनका सपोर्टिंग स्टाफ भी रहेगा जो लैब असिस्टेंट वगैरह हैं। तो अब देखो जो, अ, ये लोग होंगे फोटोग्राफ ऐप लिंक के द्वारा अपलोड करेंगे, सब आपके काम की चीज़ नहीं है, अटेंडेंस सीट बनेगी। हाँ, अब देखो आपके लिए बच्चों कॉपी आएगी जो जिसमें आपको आपका प्रैक्टिकल का आंसर लिखना है वो बोर्ड से आएगी और ये आपको स्कूल वाले प्रोवाइड करेंगे। इसके अलावा जो सबसे काम की बात है वो अब आ रही है बच्चों, ध्यान से देखो, इस चीज़ को समझे रहो तो आपका फ़ायदा है। जो एग्जामिनर आएंगे, जो बाहर के आएंगे, जिनको एक्सटर्नल एग्जामिनर कहते हैं, वो एक्सपेरिमेंट की एक लिस्ट आपको पता ही है कि इतने इतने एक्सपेरिमेंट हमें करवाए गए हैं, वो आपके इंटरनल एग्जामिनर के साथ मिल करके, यहाँ लिखा हुआ सीधे सीधे कि both the examiners will decide, मतलब ये दोनों लोग मिल करके डिसाइड करेंगे कि कौन सा प्रैक्टिकल करवाना है। मतलब cbse के द्वारा पहले से डिटरमाइंड नहीं है कि किस स्कूल में कौन सा प्रैक्टिकल होगा। एक तो जो आपके एक्सटर्नल आ रहे हैं वो और जो आपके यहाँ के हैं, मतलब एक्सटर्नल और इंटरनल, ये दोनों मिल करके डिसाइड करेंगे। तो आपके इंटरनल का भी रोल अच्छा खासा होना है, उनको आपको इग्नोर मत करना बच्चों, क्योंकि वो जो चाहेंगे ऑलमोस्ट वही प्रैक्टिकल्स आपसे पूछे जाएंगे। एक्सटर्नल एग्जामिनर बस इतना करता है कि वो वाइबा अच्छे से लेता है। अब देखो लिखा हुआ है questions for the viva voce should be asked by both the examiners and should relate either to the project and the, देखो कह रहा है कि जो वाइबा पूछा जाएगा आपसे वो दोनों एग्जामिनर्स के द्वारा पूछा जाएगा, आपके स्कूल के जो होंगे उनसे, उनके द्वारा भी और जो बाहर से आएंगे उनके द्वारा भी पूछा जाएगा। और साफ-साफ बोर्ड का यहाँ पर इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है कि आप लोगों से क्वेश्चंस वही पूछे जाएंगे जिस पर आपने प्रोजेक्ट बनाया है या जो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन आप अभी करके आए हो। मतलब जो क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिकल के लिए दिए गए हैं, चाहे उससे रिलेटेड क्वेश्चन होगा या जो project file आप बना करके ले गए होंगे, investigatory प्रोजेक्ट होता है, आपको पता ही होगा, उस पर मैं एक अलग से video बनाऊंगा। तो इन दोनों से ही क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। यहाँ पर देखिए मोर जनरल नेचर के क्वेश्चंस जो होंगे वो अवॉइड किए जाएंगे कि तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हें क्या अच्छा लगता है, तुम्हें यही क्यों बनना है, तुम डॉक्टर ही क्यों बनना चाहते हो, तुम इंजीनियर क्यों बनना चाहते हो, ये सब तरीके के क्वेश्चंस आपसे नहीं पूछे जाएंगे। यहाँ पर ध्यान से देखो, एक बड़ी बात है कि इन्वेस्टिगेटरी प्रोजेक्ट स्पेशली दो, अ, जो भी है कि जो आपने इन्वेस्टिगेटरी प्रोजेक्ट बनाया है उसमें आपने अपना एफर्ट खुद से कहाँ तक लगाया है, कितना आपने बढ़िया से बनाया है, उसी के आधार पर आपकी मार्किंग की जाएगी ढंग से। तो इसको बहुत अच्छे से बनाइएगा, हम्म? मतलब आपका ये खुद का होना चाहिए और जितना अच्छा अपना मौलिक बना सको, किसी की देखा देखी मत करना बच्चों, जितना बढ़िया बना करके ले जाओगे उतना ही अच्छा नंबर आपको मिलेगा। इसके अलावा इसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं जो आपके काम की नहीं है। यहाँ पर एक और बात मैं आपको समझा दूं, आप लोगों को चार तरीके से नंबर दिए जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। एक तो आपने साल भर में लेबोरेटरी का रिकॉर्ड कितना बनाया है, मतलब जो लैब वर्क हुआ है, प्रैक्टिकल फाइल आपने कितनी बनाई है, इस पर मार्किंग होगी, तो प्रैक्टिकल की फाइल आपके पास में होनी ही होनी चाहिए। दूसरी चीज़ है कि जो वाइबा होगा, जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे वहाँ से क्वेश्चंस आएंगे। तीसरा, जो project file आप बना करके ले गए हैं उस पर क्वेश्चंस होंगे, उस पर मार्किंग की जाएगी। और चौथा, प्रैक्टिकल जो हुआ है, मतलब चार तरीके से मार्किंग होगी। एक तो आपका लैब का रिकॉर्ड है जो प्रैक्टिकल फाइल बनाए हो, जो वाइबा हुआ है उस पर नंबर मिलेगा, जो project file बना करके ले गए हो, और जो प्रैक्टिकल एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था इन पर, इन चारों नंबरों को अलग-अलग जोड़ा जाना है। ध्यान से देखो, इसके लिए अलग-अलग कॉलम बना होगा बुक में। तो इनके लिए एक दो तीन चार, इसमें कितना नंबर मिला, इसमें कितना मिला, इसमें कितना मिला और फिर टोटल कितना मिला। तो ये ध्यान रखो, इसमें से अगर कोई भी चीज़ आपकी मिस हो गई, आप फाइल नहीं ले गए या आपका project file नहीं है तो नंबर आपका कट जाना है, कोई कुछ कर नहीं पाएगा।
हाँ, अगर वाइबा में एक आध क्वेश्चन का आंसर आप नहीं भी दे पाए और टीचर चाह रहा है तो आपको फुल मार्क्स वो दे सकता है वाइबा में। लेकिन बच्चों अगर आपका फाइल नहीं होगा या प्रोजेक्ट फाइल नहीं होगी तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे और प्रैक्टिकल जो क्वेश्चंस आएंगे उसे भी आपको पूरा लिख के आना है बच्चों। इसका मतलब अब कुल मिलाकर के ये है बच्चों कि आपकी एक लैब वाली फाइल बनेगी, एक तो प्रैक्टिकल की फाइल बनेगी आपकी, प्रैक्टिकल के जो आपका प्रैक्टिकल होता है ना, मैं यहाँ दिखा रहा हूँ, उसके आधार पर इसका रिकॉर्ड बनेगा आपको कि साल भर आपने क्या किया है। इसके अलावा एक प्रोजेक्ट बनाना होगा। ये दो चीज़ें आपको बनानी है। अगर बनाना नहीं आता तो आप हमें बताओ, मैं आपको इसका एक सैंपल दिखा देता हूँ। अगले video में एक video बना दूंगा जिसमें सैंपल दिखा दूंगा कि आपको फाइल कैसे बनानी है अपने प्रैक्टिकल एग्जाम वाली और प्रोजेक्ट फाइल कैसे बनानी है, इसका मैं सैंपल आपको दिखा दूंगा। लेकिन आपको लिखना होगा कि आपको सैंपल चाहिए, तो ये लिख दीजिए we need sample, या हमें सैंपल दिखा दीजिए, कमेंट कर दीजिए तो हम आपको बता देंगे। तो ये दोनों चीज़ें आप ले करके जाइएगा, नहीं तो अच्छा खासा नंबर कट जाएगा। तो रिकॉर्ड अपना ले जाइएगा और प्रोजेक्ट। अगर आप प्रैक्टिकल में लिख करके नहीं आए हैं तभी नंबर कटेगा, लेकिन प्रैक्टिकल और वाइबा थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन आपको ये फाइल हर हाल में ले जानी है क्योंकि ये सबमिट हो जाएगी और अगर आप इसको नहीं ले गए तो आप इसको, इसका नंबर नहीं पाएंगे। तो ये सारी बातें हो गई। अब मैं आप फिर, फिर से एक बार रिपीट कर दूं बच्चों, एक फाइल आपकी बनेगी प्रोजेक्ट वाली, एक आपका रिकॉर्ड होगा मतलब प्रैक्टिकल वाली फाइल होगी। ये दोनों चीज़ें आपको कैरी करके ले जानी है। वहाँ वाइबा होगा और प्लस प्रैक्टिकल होगा। तो इसके नंबर आपको पहले से फिक्स है कितने मिलेंगे, और वाइबा और इसमें नंबर कितने मिलेंगे ये आपके टीचर्स आपको बताएंगे। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो भी आप हमसे बताइए, हम कमेंट में बताइए तो हम आपको समझा देंगे। अब इसके अलावा आपको यहाँ कुछ भी इम्पॉर्टेंट चीज़ नहीं दी गई है, ये सब आपके स्कूलों के लिए दी गई है कि किस तरीके से मार्क्स अपलोड होंगे, बैच कैसे बनेगा, बाकी वो लोग अपना अपना काम कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें उनके लिए हैं बच्चों। तो अब हम दे देते हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के जवाब। देखो बच्चों, कितनी कॉपी बनेगी, तो कुल मिलाकर के दो कॉपी बनेगी। एक तो बनेगी प्रैक्टिकल की फाइल, एक बनेगी प्रोजेक्ट की फाइल। तो ये दोनों बनेगी। प्रोजेक्ट फाइल कैसे बनाना है, कैसे बनेगा, इसके लिए टीचर्स आपको बताएंगे, कुछ टॉपिक देंगे, उस पर आपको प्रोजेक्ट बनाना है। इसका सैंपल चाहिए, अगर आपको सैंपल कॉपी में दिखा दूं कि प्रोजेक्ट कैसे बनता है तो कमेंट करके आपको बताना होगा। वाइबा में आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, आपके प्रोजेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं, और कोई भी इधर उधर का नॉर्मल क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। जो प्रैक्टिकल आपने उस टाइम किया होगा या जो प्रोजेक्ट आपने बनाया होगा, क्वेश्चंस वहीं से आएंगे। अगर आप सोच रहे हो कि हार्ड आएंगे या इजी आएंगे, तो बच्चों ऐसा कुछ इजी या हार्ड है नहीं। मैं बता दूं कि जो चार पाँच या दस प्रैक्टिकल आपको करवाए गए होंगे आपके स्कूल में, उन्हीं में से आपके इंटरनल एग्जामिनर जो हैं उनकी सलाह से एक्सटर्नल एग्जामिनर जो होंगे कोई एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे जो आपका प्रैक्टिकल होगा, एक मेन प्रैक्टिकल होगा और एक छोटा सा प्रैक्टिकल उसी के साथ में होगा, या बायोलॉजी में है तो स्पॉटिंग वगैरह कराया जाएगा। इसके अलावा प्राइवेट एग्जाम के बच्चों का प्रैक्टिकल नहीं होना है, ध्यान से सुन लो बच्चों। आप लोगों को प्रो रेटा बेस के आधार पर मार्क्स मिलेंगे, या अगर आपको इसी साल आपने एग्जाम पास किया होगा या आपका इसी साल बोर्ड एग्जाम रहा होगा और अगर cbse चाहेगी तो कैरी फॉरवर्ड भी कर सकती है। अगर viva में आप आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो भी एडजस्ट हो जाता है, नंबर ठीक ठाक मिल सकता है। viva में ना बता पाने से नंबर कट ही जाएगा, ये कोई गारंटी नहीं है बच्चों। अब आप हमें कमेंट करके बताओ कि आपको प्रैक्टिकल से रिलेटेड कौन सी इंफॉर्मेशन ऐसी है जो और चाहिए, हम आपको एग्जैक्टली लैब में बैठ करके प्रैक्टिकल का video बना करके आपको समझा देंगे। एक बात का ध्यान रखिएगा कि प्रैक्टिकल वाले दिन किसी भी तरीके से आपको एब्सेंट नहीं होना है। अगर आप एब्सेंट हो गए तो आपके लिए दिक्कत हो जाएगी बच्चों, और थ्योरी में भले आप पास हो जाएंगे, प्रैक्टिकल में फेल हो गए तो कहानी गड़बड़ हो जाएगी। तो हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। All the best, may God bless you. Thank you for watching this video.